सम्माननीय शिक्षक साथियों, जय हिंद। आज के इस कालखंड में हम सभी शिक्षक साथियों के लिए राज्य शिक्षा केंद्र के द्वारा विद्यालयों को प्रदान की जाने वाली Akikrit shala nidhi के व्यय के संबंध में जो निर्देश दिए गए हैं, उन निर्देशों की जानकारी लेकर आया हूँ। साथियों, ये जो आदेश है राज्य शिक्षा केंद्र का आदेश है दिनांक 17 जुलाई 2019 का। समस्त जिलों के जिला कलेक्टर को ये लिखा गया है और विषय है वर्ष 2019-20 में स्वीकृत Akikrit shala nidhi के दिशा निर्देश। साथियों, इसमें बताया गया है कि किस प्रकार हमको यह शाला निधि प्राप्त होती है। जैसे कि आप देखें, नामांकन जहां शून्य से पंद्रह है, अर्थात हम एक से पंद्रह कहें, ऐसे स्कूलों को बारह हज़ार पाँच सौ रुपये, सोलह से सौ छात्र संख्या वाले स्कूलों को पच्चीस हज़ार रुपये तथा एक सौ एक से दो सौ पचास छात्र संख्या वाले विद्यालयों को पचास हज़ार रुपये शाला निधि प्रदान की जाती है। इसी तरह दो सौ इक्यावन से एक हज़ार छात्र संख्या वाले विद्यालयों को पचहत्तर हज़ार तथा एक हज़ार एक से अधिक छात्र संख्या वाले विद्यालयों को एक लाख रुपए Akikrit shala nidhi प्रदान की जाती है। तो साथियों, इस शाला निधि का उपयोग हमें किन किन मदों में करना है, विद्यालय में हमको कौन-कौन से कार्य कराने होते हैं, उन कार्यों पर आज हम चर्चा करेंगे। विद्यालय में नामांकन के आधार पर राशि का व्यय विद्यालय की आवश्यकता एवं संभावित क्षेत्रों को ध्यान में रखते हुए आनुपातिक किया गया है, जिससे कि विद्यालय Akikrit shala nidhi में प्राप्त राशि का व्यय शाला प्रबंधन समिति के अनुमोदन उपरांत कर सकेंगे। Akikrit shala nidhi के व्यय करने हेतु सुझावात्मक घटक एवं व्यय करने का अनुपात निम्नानुसार है। यहाँ बताया गया है कि हमको विभिन्न मदों में इस राशि का कितना प्रतिशत हम खर्च कर सकते हैं। तो साथियों, ये आप देख रहे हैं कि सरल क्रमांक एक, जिसमें कि भवन का रखरखाव, पुताई, बिजली का बिल तथा अन्य लघु भौतिक संरचना पर हम कुल राशि का बीस प्रतिशत व्यय कर सकते हैं। बिंदु क्रमांक दो में स्कूल चले हम, वार्ड या ग्राम शिक्षा रजिस्टर को अद्यतन करना, जन शिक्षा केंद्र, जन शिक्षा योजना का निर्माण, शिक्षा चौपाल, मेला, शिक्षा सभा, डॉक्यूमेंटेशन, निःशुल्क पाठ्य पुस्तकों का जन शिक्षा केंद्र से शाला तक परिवहन, इस तरह के कार्यों पर हम कुल राशि का दस प्रतिशत खर्च कर सकते हैं। तीसरा बिंदु है विद्यालय हेतु आवश्यक स्टेशनरी एवं सामग्री क्रय, कुल राशि का दस प्रतिशत हम इस पर खर्च कर सकते हैं।
बिंदु क्रमांक चार, शाला प्रबंधन समिति की बैठक, शाला में सांस्कृतिक कार्यक्रम, बाल मेला, बाल सभा, मिल बाँचे मध्य प्रदेश कार्यक्रम, कहानी उत्सव, शालेय प्रतियोगिता तथा महापुरुषों की जयंती, इस पर हम कुल राशि का दस प्रतिशत तक व्यय कर सकते हैं। पांचवें बिंदु में राष्ट्रीय दिवस जैसे कि 26 जनवरी, 15 अगस्त समारोहों का आयोजन एवं प्रसाद वितरण पर हम कुल राशि का दस प्रतिशत व्यय कर सकते हैं। इसके अलावा छठवें बिंदु में कलर चौक, डस्टर का क्रय, बालक बालिकाओं की आवश्यकता अनुसार किताबों पर cover, copy, pen, pencil, rubber, colour, workbook, drawing book की व्यवस्था, कक्षा एक एवं दो के बालक बालिकाओं हेतु स्लेट एवं बत्ती यानी खड़िया की व्यवस्था, बच्चों के बैठने हेतु प्लास्टिक मैट या दरी का क्रय, माध्यमिक शालाओं हेतु विज्ञान के प्रयोगों हेतु सामग्री का क्रय। तो इस तरह से इन कार्यों पर हम कुल राशि का बीस प्रतिशत खर्च कर सकते हैं। सातवें बिंदु में स्वच्छता एक्शन प्लान यानी स्वच्छता कार्यक्रम के बारे में बताया गया है तथा इसके साथ पेयजल, इस पर हम कुल राशि का दस प्रतिशत व्यय कर सकते हैं। विद्यालय की अन्य आवश्यकता हेतु एसएमसी के निर्णय के अनुरूप यानी एसएमसी के निर्णय के अनुरूप उपरोक्त सुझावात्मक सूची में जो कार्य शामिल नहीं किए गए हैं उन पर हम खर्च कर सकते हैं। इस हेतु कुल राशि का दस प्रतिशत प्रावधान है। तो साथियों, राशि जो है यह सुझावात्मक है, हो सकता है किसी मद में निर्धारित राशि से अधिक भी खर्च हो जाए, लेकिन यह भी संभव है कि कुछ मदों में निर्धारित राशि से कम खर्च हो। तो अगर हम इसका पालन करेंगे तो हमें अति आवश्यक कार्यों के लिए राशि की कमी नहीं होगी। साथ ही विद्यालय में हमें इस राशि से यानी Akikrit shala nidhi से कौन-कौन से कार्य कराने हैं, इसके संबंध में भी आगे निर्देश दिए गए हैं। बिंदु क्रमांक दो, तालिका के बाद देखिए, स्वच्छता एक्शन प्लान यानी स्वच्छता कार्यक्रम के लिए प्रत्येक विद्यालय में नामांकन के आधार पर 10% राशि समाहित है। इसके अंतर्गत कौन-कौन से कार्य करना है? प्रत्येक शाला में स्वच्छ एवं सुरक्षित पेयजल का संधारण किया जाए। शाला में पेयजल का उचित हाउस कीपिंग कर पेयजल बच्चों के पहुंच में लंबी डंडी के लोटे के साथ स्वच्छ पात्र में भरकर रखा जाए। अगर ओवरहेड टैंक और नल की व्यवस्था नहीं है तो हमें साफ स्वच्छ बर्तन में पानी रख के और लंबी डंडी के लोटे तथा गिलास की व्यवस्था रखना है। बिंदु क्रमांक दो दशमलव दो में शाला शौचालय की नियमित मॉनिटरिंग कर छोटे-छोटे आवश्यक मरम्मत बिना विलंब के प्राथमिकता से कराए जाएं। शौचालय के अंदर पानी की उपलब्धता यथासंभव रनिंग वाटर सुनिश्चित किया जाए। साथियों, शौचालयों में रनिंग वाटर होना ज़्यादा अच्छा है, यानी ओवरहेड टैंक से नल के माध्यम से सप्लाई हो। साथ ही साबुन एवं पानी भी अवश्य ही उपलब्ध हो।
शौचालय इकाई की सुरक्षा करते हुए प्रतिदिन शाम को लॉक कर सुबह शाला समय में आवश्यक रूप से खोले जाएं। स्वच्छता के लिए यह भी ध्यान रखना जरूरी है कि हम प्रतिदिन शाम को इसमें ताला लगा दें तथा अगले दिन विद्यालय खुलने पर ताला खोल दें। शौचालय हमेशा क्रियाशील हो, उपयोग के योग्य हो और बच्चों की पहुंच में होना चाहिए। शाला लगने के दौरान सदैव खुले रहना चाहिए। यहाँ यह भी कहा गया है कि देखा गया है कि शिक्षकगण शाला समय में शौचालय के ताले नहीं खोलते हैं, तो यह उचित नहीं है। शाला समय में शौचालय के ताले खुले होने चाहिए तथा सभी बच्चों के लिए उपलब्ध होना चाहिए। अगला बिंदु है, मध्याह्न भोजन के पूर्व बच्चों के साबुन से हाथ धुलाने की गतिविधि अवश्य रूप से संपादित की जाए। इस हेतु हाथ धुलाई की इकाई यानी हैंड वॉश यूनिट की स्थापना, साबुन बैंक तथा पानी की उपलब्धता अवश्य सुनिश्चित की जाए। हाथ धुलाई इकाई उपलब्ध न होने की स्थिति में बच्चों की संख्या के अनुपात में बाल्टी एवं मग्गे की व्यवस्था कक्षावार उपलब्ध कराई जाए। हाथ धुलाई के पश्चात वेस्ट वाटर आवश्यक रूप से गार्डन, पौधों या सोक पिट में निस्तारित किया जाए। यह भी ध्यान रखना जरूरी है कि इस तरह का पानी परिसर में यूं ही ना फैले, इस हेतु गार्डन या पौधे लगा दिए जाएं और उन पौधों में इस पानी को जाने की व्यवस्था की जाए या सोक पिट बना दिए जाएं। दो दशमलव चार में कहा गया है कि शाला शौचालय की नियमित सफाई, शालाओं के कक्षों एवं शाला परिसर में नियमित सफाई हेतु पंचायत स्टाम्प शुल्क एवं स्वच्छता एक्शन प्लान के प्रावधानों के माध्यम से कोई भी उपयुक्त मॉडल, जैसे नंबर एक पार्ट टाइम सफाई कर्मी के दौरान नियमित सफाई कराना, स्व सहायता समूह यदि तैयार हो तो उनसे नियमित सफाई करवाना, कम से कम पाँच से दस शालाओं के सेक्टर बनाकर सफाई कर्मी से सफाई कार्य संपन्न कराना या अन्य कोई मॉडल के माध्यम से नियमित सफाई की व्यवस्था सुनिश्चित करें। सफाई सामग्री जैसे फिनाइल, साबुन, सर्फ, ब्रश, अन्य सामग्री आवश्यकता अनुसार शाला में सफाई हेतु उपलब्ध होनी चाहिए। नियमित सफाई की बाल कैबिनेट, शाला प्रबंधन समिति एवं शिक्षक गण द्वारा नियमित मॉनिटरिंग की जाए। तो इस तरह से हम विद्यालय परिसर तथा शौचालयों की नियमित सफाई की व्यवस्था कर सकते हैं। बिंदु क्रमांक दो दशमलव पाँच, इसमें कहा गया है शाला में प्रार्थना के समय एवं बाल सभा में स्वच्छता पर परिचर्चा, व्यक्तिगत स्वच्छता की मॉनिटरिंग एवं स्वच्छता के सत्र आवश्यक रूप से किए जाएं। विशेषकर किशोरी बालिकाओं एवं महिला शिक्षकों की व्यक्तिगत स्वच्छता पर आवश्यक जानकारी के लिए प्रशिक्षण एवं विशेष सत्र आयोजित किए जाएं।
दो दशमलव छः में कहा गया है कि बाल कैबिनेट एवं एसएमसी की स्वच्छता पर क्षमता संवर्धन शालेय कार्यक्रम आयोजित किए जाएं एवं शाला के स्वच्छता के मानदंडों को स्वच्छ विद्यालय अनुसार विकसित किया जाए। बिंदु क्रमांक तीन, उपरोक्त के अतिरिक्त Akikrit shala nidhi से शालेय सुविधाओं के विकास एवं विस्तार हेतु सुझावात्मक दिशा निर्देश निम्नानुसार हैं। यानी उपरोक्त जो कार्य हमें बताए गए हैं यह तो हमें अनिवार्य रूप से करना ही है, इसके अलावा अन्य सुझावात्मक निर्देश हैं। विद्यालय में नियमित साफ सफाई हो, बच्चों को बैठने के लिए प्लास्टिक मैट हो जो पूरे कमरे के लायक हो, जिस पर बच्चों को समूह में बिठाया जा सके तथा जिसे आसानी से साफ भी किया जा सके। शासन द्वारा शाला एवं बच्चों के लिए उपलब्ध कराई जा रही सुविधाओं की सूचना शाला से बाहर दीवार बोर्ड पर प्रदर्शित की जाए, यानी सुविधा सूचना बोर्ड विद्यालयों में अनिवार्य रूप से बनाए जाएं ताकि जन समुदाय ग्राम के लोगों को इसकी जानकारी हो जाए। इसे शाला की बाहरी दीवार पर काला पेंट पुतवाकर उस पर सफ़ेद पेंट से लिखवाएं। तीन दशमलव तीन, यह भी देखने में आता है कि अधिकांश बच्चों की किताबें एक दो माह में ही फटने लगती हैं तथा उनके आगे के पाठ गायब हो जाते हैं। अतः यह आवश्यक है कि सभी बच्चों की पाठ्य पुस्तकों पर कवर चढ़वाया जाए ताकि बच्चे उसे साल भर अच्छे से इस्तेमाल कर सकें। इसके लिए कवर इत्यादि चढ़ाने हेतु राशि का व्यय शाला निधि से किया जा सकता है। कवर को सेलोटेप से चिपकाया जाना भी उचित होगा ताकि वह लंबे समय तक टिका रहे। तीन दशमलव चार में कहा गया है, शाला में तापमापी एवं वर्षा मापक यंत्र की उपलब्धता सुनिश्चित करें ताकि बच्चे उससे दैनिक तापमान एवं वर्षा की जानकारी प्राप्त कर उसे अंकित करें तथा उसके माध्यम से नियमित मौसम का ज्ञान प्राप्त करें। तो एक बहुत ही अच्छी बात इसमें कही गई है कि विद्यालय में तापमापी और वर्षा मापक यंत्र अवश्य ही होना चाहिए और तापमापी प्रयोगशाला तापमापी हो जिसे कि हम एक स्थान पर टांग सकें जहां बच्चे उसका आसानी से अवलोकन कर सकें। क्रय की प्रक्रिया। प्राथमिक तथा माध्यमिक शालाओं में क्रय की जो प्रक्रिया राज्य शिक्षा केंद्र के द्वारा बताई गई है उसमें सर्वप्रथम शाला प्रबंध समिति की बैठक निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2019 एवं निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार नियम 2011 में दिए गए नियमानुसार आयोजित की जाकर शाला की वास्तविक आवश्यकता का आकलन किया जाए। यानी इसमें यह कहा गया है कि हम शाला प्रबंधन समिति की बैठक आयोजित करें और बैठक आयोजित करने से पहले को एक दो दिन पूर्व हम शाला प्रबंधन समिति के सदस्यों को इसकी जानकारी देवें तथा उन्हें निर्धारित स्थान एवं समय आदि की सूचना प्रदान करें तथा अपने सूचना पंजी में इस सूचना प्राप्ति के उनसे हस्ताक्षर भी ले लेवें। जब बैठक आयोजित हो तो बैठक में आवश्यकतानुसार क्या-क्या सामग्री क्रय की जाना है उनके औचित्य के आधार पर इसका निर्णय लिया जाए। अगला बिंदु है, लिए गए निर्णय को शाला प्रबंधन समिति की बैठक के कार्रवाई विवरण में
दर्ज।
किया जाकर उपस्थित सदस्यों को पढ़कर सुनाते हुए उनके हस्ताक्षर लिए जाएं। यानी जिन सामग्री को क्रय करने पर सहमति बनती है, हम उसे कार्रवाई रजिस्टर में लिखेंगे और उसके पश्चात जो उपस्थित सदस्य हैं उनको पढ़कर सुनाएंगे, तत्पश्चात हस्ताक्षर लेंगे। सामग्री क्रय के बाद कार्यकारिणी के सदस्यों को बुलाकर सामग्री क्रय कर ली गई, अपन ने संबंधित फर्म को क्रय आदेश दे दिया और सामग्री उसके द्वारा जब विद्यालय में पहुंचा दी गई या हम ले आए, उसके बाद शाला प्रबंधन समिति के सदस्यों को बुलाकर सामग्री का क्रय आदेश के अनुसार सत्यापन करा लें। मतलब हमने जिन जिन सामग्री तथा जिस गुणवत्ता की सामग्री लेना तय किया था वह उसके अनुरूप है अथवा नहीं है, इसका सत्यापन हमें शाला प्रबंधन समिति से ही कराना है। इसके पश्चात शाला प्रबंधन समिति के सचिव द्वारा उक्त सामग्री को स्टॉक रजिस्टर में दर्ज किया जाए। दुकानदार को भुगतान यथासंभव या अकाउंट पेई चेक यानी रेखांकित चेक के माध्यम से किया जाए। रुपये एक हज़ार शाला आकस्मिक व्ययों के लिए विद्यालय के किसी एक शिक्षक को अग्रिम चेक के माध्यम से दिया जाए। उनके द्वारा इस राशि से आकस्मिक व्यय कर इस अग्रिम राशि का समायोजन किया जाएगा। या किसी फर्म से हम एक हज़ार रुपये से अधिक की सामग्री क्रय करते हैं तो उसे अनिवार्य रूप से एक हज़ार रुपये से अधिक राशि होने पर बैंक चेक के माध्यम से ही भुगतान किया जाए। यदि प्रदाय की गई सामग्री शाला प्रबंधन समिति के सत्यापन के दौरान क्रय आदेश के अनुसार नहीं पाई जाए तो दुकानदार को इसे लौटाते हुए आदेश के अनुरूप सामग्री प्रदाय करने को कहा जाए। सामग्री अगर शाला प्रबंधन समिति के क्रय आदेश के अनुरूप है तो हम उस सामग्री का भुगतान करेंगे और भुगतान के पश्चात शाला प्रबंधन समिति के जो सचिव हैं रसीद प्राप्त कर वाउचर फाइल में लगाएंगे। अब लेखा संधारण किस तरह से किया जाए, इसके संबंध में निर्देश हैं कि उपरोक्त राशि शाला के शाला प्रबंधन समिति के बैंक खाते यानी शाला शिक्षा कोष में जमा होगी, यानी जो भी Akikrit shala nidhi है शाला शिक्षा कोष में जमा होती है। इसका संधारण नियमानुसार शाला की कैशबुक तथा लेजर में किया जाएगा। क्रय की गई सामग्री के बिल वाउचर आदि को वाउचर फाइल में संधारित कर क्रय की गई सामग्री को स्टॉक पंजी यानी भंडार पंजी में दर्ज किया जाएगा। तो साथियों, हम सामान्यतः कैशबुक और वाउचर फाइल तो विद्यालयों में होती ही है, लेकिन प्रायः लेज़र नहीं होता है, लेकिन लेज़र का भी अनिवार्य रूप से संधारण करना है। लेज़र का संधारण करने से क्या होता है कि हमें ये ज्ञात होता है कि किस मद में कितनी राशि हमारे पास है तथा कितनी राशि व्यय हो गई है। अगला जो बिंदु है, शाला प्रबंधन समिति के सचिव द्वारा अपने तथा शाला प्रबंधन समिति के अध्यक्ष के हस्ताक्षर से संलग्न निर्धारित प्रारूप में जन शिक्षक के माध्यम से जिला शिक्षा केंद्र को उपयोगिता प्रमाण पत्र प्रत्येक तीन माह में प्रस्तुत किया जाएगा, जिसके संकलन की व्यक्तिगत जिम्मेदारी सहायक परियोजना समन्वयक वित्त की होगी। तो इस तरह से क्रय प्रक्रिया तथा लेखा संधारण की प्रक्रिया इस आदेश में बताई गई है। अंत में इसमें कहा गया है कि उपरोक्तानुसार Akikrit shala nidhi से शाला प्रबंधन समिति के अनुमोदन उपरांत शाला विकास एवं अकादमिक गतिविधियों हेतु प्राथमिकता के क्रम में नियमानुसार व्यय करना सुनिश्चित किया जाए। इस तरह से ये जो आदेश है, ये संचालक राज्य शिक्षा केंद्र का दिनांक सत्रह सात दो हज़ार उन्नीस का आदेश है। तो आशा है आज की यह जानकारी सभी शिक्षक साथियों के लिए उपयोगी होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई विषय वस्तु के साथ, नई जानकारी के साथ। नमस्कार, जय हिंद।